आज फूड स्टॉप में बनने जा रही है बहुत ही मज़ेदार और chatpati सी चटनी। ये चटनी देखकर मुँह में पानी आ रहा होगा और सोच रहे होंगे ये किस चीज़ की चटनी है। तो चलिए बताती हूँ किस चीज़ की चटनी है ये। फॉलो करिए रेसिपी को। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है एक कटोरी दही, गाढ़ा दही। जी हाँ, ये Dahi ki chatni है। तो गाढ़ा दही लिया है और फ्रेश दही लेना है, इसके लिए हमें खट्टा दही नहीं लेना। अब हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च या देगी लाल मिर्च, दो चम्मच डालेंगे। और अगर आपको बहुत तीखा खाना है तो इसमें आप आधा चम्मच नॉर्मल जो मिर्ची होती है वो भी डाल सकते हैं। तो ये थोड़ी chatpati होती है इसलिए मिर्ची ज़्यादा जाती है। वन फोर्थ टी स्पून हल्दी और दो ही चम्मच धनिया पाउडर के। तो ये डाल दिया है मैंने। इसमें साथ में ही डालेंगे न, स्वाद के अनुसार नमक। अभी मैंने वन फोर्थ टी स्पून डाला है, कम लगेगा तो और डाल लेंगे। इसको अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे, खूब अच्छी तरीके से मिलाना है। इसमें कोई लम्स नहीं रहना चाहिए, नहीं तो जो हम चटनी बनाएंगे ना उसमें ऐसे लगेगा जैसे कोई दही फटा हुआ होता है तो वो जैसे दा-, ऊपर दाने दाने आ जाते हैं वो लगेगा। इसलिए आप इसको अच्छी तरीके से फेंटिएगा एक से दो मिनट के लिए। तो ये देखिए मैंने खूब अच्छी तरीके से फेंट लिया है और कितना ग्लॉसीपन भी आ गया है और कितना अच्छा लग रहा है इसका कलर भी। अभी मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ। ये देखिए है ना, एकदम गाढ़ा परफेक्ट और कितना अच्छा कलर वाला दही। तो इसको साइड में रखते हैं। अब ली है मैंने पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ और इसको मैं पीसूँगी नहीं, काटूँगी नहीं। इसको कूली डंडे में हम क्रश वाला, अ, पेस्ट बनाएंगे, क्रश करेंगे। पर इसको बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं, पतला भी नहीं करना, जैसे एकदम मतलब जैसे पीसा हुआ होता है वो भी नहीं करना। बस इतना क्रश करना है ताकि मोटे-मोटे थोड़े-थोड़े पीसेस जो हैं, अ, लंबे-लंबे हमारे मुंह पर भी आए। अच्छा लगता है क्योंकि जो लहसुन है ना उसका थोड़ा सा, अ, क्रंची पर ही अच्छा लगता है। तो अब हम डालेंगे कढ़ाई में दो चम्मच रिफाइंड ऑयल, जो, अ, टेबल, अ, टीस्पून होते हैं। ये मैंने मेथी दाना लिया है वन फोर टीस्पून और इसको जब तक क्रैकल नहीं हो जाएगा तब तक इसमें, इसके बाद हम डालेंगे इसमें राई। ये भी मैंने वन, वन फोर्थ टीस्पून ली है और जीरा लिया है वन फोर्थ टीस्पून, हींग ली है दो पिंच। अब मैं इसमें डालूँगी कटा हुआ, जो हमने क्रश करा था लहसुन, वो डालेंगे। इसमें लहसुन का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और पर जो लोग नहीं खाते तो वो लोग ऐसे भी बना सकते हैं बिना लहसुन के। अब हम इसको अच्छी तरीके से एक मिनट के लिए भून लेंगे। इतना भूनेंगे कि हल्का सा कच्चापन निकल जाए इसका। तो जैसे ही इसका हल्का सा कच्चापन निकलेगा हम इसमें डाल देंगे प्याज। ये मैंने एक छोटा सा प्याज लिया है, आप चाहें ज़्यादा या कम कर सकते हैं और नहीं खाते तो आप लहसुन और प्याज दोनों को अवॉइड कर सकते हैं। तो अच्छी तरीके से मिलाएंगे जब तक ये हल्का सा सुनहरी ना हो जाए।
हल्का सा सुनहरी होने पर हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ते से भी Dahi ki chatni में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। कड़ी पत्ता डालकर अब हम इसको थोड़ा सा एक मिनट के लिए अच्छी तरीके से भून लेंगे। ये अच्छी तरीके से भून गया है तो अब हम ये इसको थोड़ा सा भून कर, ये देखिए अब मैंने इसमें डाला है एक से दो चम्मच पानी। गैस को मैंने बंद कर दिया है इस समय, आप लोग भी इस समय गैस को बंद कर दीजिएगा। और अब हम डालेंगे इसमें ये दही का मिक्सचर। ये सारा दही का मिक्सचर हम इसमें डाल देंगे। गैस को बंद रखिएगा, मैं फिर बोल रही हूँ। और अब क्या करेंगे, इसी कटोरी में हम दोबारा से थोड़ा सा पानी डालकर जितना भी दही का मसाला है सारा निकाल लेंगे और इस इस कढ़ाई में डाल देंगे। इसमें डाल देंगे ताकि वेस्ट ना जाए और इसको एक दो बार अच्छी तरीके से हिलाएंगे। अब हम कढ़ाई को, जो गैस है उसको ऑन कर लेंगे। एक मिनट हिलाने के बाद अच्छी तरीके से इसको। तो अब मैंने गैस को ऑन कर लिया है और अब मैं इसको लगातार हिलाऊंगी बिना छोड़े। कम से कम इसको लगातार हिलाने के लिए आपको सात से आठ मिनट चाहिए ही चाहिए। छोड़ना मत, नहीं तो दही भी नीचे लग जाएगा और दही फटने का भी डर रहेगा। तो लगातार हिलाते जाइए। जैसे जैसे आप हिलाते जाएंगे ये पकता जाएगा, एकदम गाढ़ा गाढ़ा होता जाएगा। तो देखिए आपने कलर देखा, हल्का चेंज हो गया है, हल्का हल्का ऑयल निकलना शुरू हो गया है, पर अभी ये जो चटनी है बनी नहीं है। तो अभी इसको दोबारा से हिलाइए, फिर से शुरू कर दीजिए हिलाना। दो मिनट के बाद फिर देखिए कितना बढ़िया सा कलर भी आया है और टेक्सचर देखिए कितना अच्छा सा हो गया है। अभी हम इसको और हिलाएंगे, तो और हिलाते हुए हम इसको थोड़ा सा गाढ़ा कर लेंगे। तो ये देखिए एकदम गाढ़ी हो गई है, बढ़िया सी चटनी बनकर तैयार हो गई है। और ये देखिए कलर भी देखिए, सब कुछ देखिए कितना बढ़िया आया है। गैस को मैंने बंद कर दिया है, चटनी हमारी तैयार हो गई है। तो अब खाने के लिए भी तैयार है, पर खाने से पहले हम इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे। तो इस तरीके से हमारी Dahi ki chatni बनकर तैयार हो गई है। कितनी यम्मी है, कितना प्यारा कलर आया है, किस किस को पसंद आई ज़रूर बताइएगा। और इसको आप पराठों के साथ, चावल के साथ, चाप-, चपाती के साथ और मतलब आप ब्रेड के ऊपर भी इसको, जैसे आप लोग सॉस वगैरह लगाते हैं, इसको लगाकर खा सकते हैं। देखिए कलर कितना बढ़िया है। तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी। Thank you so much.